देवाज जिले के नेमावर थाने पर मुखबिर की सुषना पर नेमावर पुलिस ने हर्दा से इंदोर की और जा रही कार से चेकिंग के दोरान उसमें बेक के अंदर रखे 40 लाख रुपे का परिवहन किया जा रहा था पुलिस ने चेकिंग के दोरान जब्त किये हैं हम आपको बता दी कि नेमावर पुलिस को मुखबिर की सुषना प्राप्त हुई थी कि कार से मानक पदार्थ का परिवहन किया जा रहा था वही चेकिंग में लाखो रुपे मिले, मामले को आयकर विभाग को सोपा जाएगा, जाच होने पर खुलासा होने की संभावना है A.S.P. सुर्यकान शर्वा ने बताए कि इस मामले को पुलिस ने आयकर विभाग को पत्र लिख कर सुषना दी है आयकर विभाग के जाच के बाद जो भी निर्देश देंगे उसके हिसाब से आगी की कारीवही की जाएगी कन्नौत से कमल गर्ग की रिपोर्ट तो वो उस पैसे का सही सुरोत नहीं बता पाए सही दस्तावेज नहीं दिखा पाए उसको थाना प्रवारी ने 43 ना मुपे को जब्त कर लिया है और इंकम टेक्स विभाग के जुँएं कमिशनर इंविश्टिकेसन विंग को एक पत्र लिखा है जो जाच के लिए आ रहे है जाच के बाद जो भी इंकम टेक्स विभाग आगे जिसार निर्ज़स देंगे उसके हिसाब से इसका डिस्कोजर किया है क्या लग रहा है सर प्रारंबिक जाच में पुलिस ने जो बातचीत में क्या निकल कर आ रहा है कि एक बड़ी रकम जो है उसका परिवन हो रहा था तो कहां से कहां ले जा रहे थी ये लोग उसका कहना है कि हम हर्दा से इंडॉर जा रहे थे और जो दस्ताविद मांगे गए तो दस्ताविद जो उनने दिया वो परियापने का उस त्राली स्राख रुपए का वो सही दस्ताविद नहीं दिखा पाए सर ऐसी बात निकल के सामने आ रही है कि पुलिस को आवेद तसकरी से जुड़ी सूचना मिली थी मुखवीर से हाँ हम कोई भी आकस्मिक चेकिंग जो करते हैं वो मुखवीरी की सुच्छा पर ही करते हैं और उसी दौन ये गटना करते हैं हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिलकुल भी ना भुलें कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो